तो दादी को ले जा रहा हूँ मैं हॉस्पिटल ला ला इसमें तो इतने हैं शेल हेलो गाइज वेलकम टू माई न्यू ब्लॉग तो फ्रेंड्स आ गया हूँ मैं आज आप लोगं के लिए एक फिर से नया व्लोग लेकर तो कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ आप सब लोग ठेक ही होंगे तो फ्रेंड्स मैं अभी अभी आया हूँ डूती से और अब मैं जा रहा हूँ दादी को लेकर डॉक्टर को दिखाने क्योंकि दादी को आज फिर से घवराहत की समस्या हूई है और परेसान हो रही काकी तो मैं जाके दादी को ले आता हूँ और डॉक्टर को दिखाते ले आता हूँ है क्या है है बुखार बुखार नहीं है मेरे को घवराओ को रहा हूँ चले हैं दिखा लाता हूँ मैं दादी को ले जा रहा हूँ डॉक्टर के पास दिखाने के लिए अभी थोड़ी देर में तो दादी जैसे ही इस काम को कर लेगी तो मैं दादी को लेकर तुरंत सीधे होस्पिटल जाँगा और दादी को दिखा के लाऊंगा कि दादी को आखिर क्या तकलीफ हो रही है और काफी परिसान है बिचारी तो दादी को मैं लेके जाता हूँ बस दादी अपना थोड़ा ये काम निप्टा ले उसके बाद मैं दादी को ले जाता हूँ क्योंकि दादी ने इसका माहाट डाल दिया है वो इसको पूरा करके ही छोड़ेगी क्योंकि दादी को अंताज है कि इसे कैसे खाया जाता है हमने तो पहले कभी देखा नहीं ये देखिए इसे कहते हैं पांगर ये काफी अच्छा फल है और ये आजकल बरसाद के मौसम में होता है जब अकरोट का सीजन होता है तो उससे पहले-पहले पांगर का सीजन भी होता है तो फ्रेंट अभी थोड़ी देर में मैं दादी को लेखर जाता हूँ हॉस्पिटल मैं तो रेडी हो चुका हूँ और ये देखिए हमारे कान जी यहाँ पे साप सफाई में लगे हुए है काफी काम सौप दिया गया है उन्हें सफाई का इतने जिम्मेदारी से सफाई कर रहे हैं कि मैं भी इतने जिम्मेदारी से सफाई नहीं करता हूँ ये देखिए जाड़ू तक उठा नहीं पा रहे हैं लेकिन लगे पड़े हैं इधर उधर से इधर फ्रेंड्स अभी मिलता हूँ आपसे थोड़ी देर में तब तक दादी को दिखा के ले आता हूँ और बने रहे हैं मेरे साथ ब्लोग में कि क्या क्या होने है आज तो आईए चलते हैं तो फ्रेंड्स मैं दादी को लेकर निकल चुका हूँ और यहां पे गाए घास चर रही है यहां पे एक फिल्ड है उसमें तो friends हम निकल चुके हैं दादी और मैं दादी को दिखाने के लिए मैं निकल चुका हूँ एक auto मैंने यहाँ से पकड़ लिया है और उसमें बैठ कर मैं दादी को लेके जा रहा हूँ hospital और phone पर मैंने अपना number लगा लिया है दादी के नाम से तो friends यह देखिए auto वाले भाया भी काफी अच्छी तरीके से गाड़ी चला रहे हैं क्योंकि साम के वक्त है और काफी traffic हो चुका है सहर में यह देखिए आप देख सकते हैं सहर में काफी traffic है और काफी अच्छा भी लग रहा है यह देखिए साम के समय का मौसम धूप जा चुकी है और लोग कुछ लोग टैल भी रहे हैं कुछ लोग गूम रहे हैं और कुछ गाड़ियां पाढ़ से इधर की तरफ आ चुकी है और कुछ जा रही है यह देखे, सब अपने अपने घर को जाने के तैयारी कर रहे हैं क्योंकि साम का समय हो गया, यह देखे यहां पे चौराहे पे कितना जाम लगा पड़ा है काफी जादा, बहुत जादा ट्रेफिक हो रहा है यहां पे लेकिन यह देखे, आटो वाले भाईया काफी सावधानी से एकदम देरे-देरे चला रहे हैं क्योंकि उन्हें भी मालूम है दादी की तब्यत खराब है तो फ्रेंट्स ये देखिए दादी का चेहरे से ही लग रहा है कि दादी की तब्यत कितनी खराब हो रही है दादी के आख भी एकदम गड़े में जा चुके हैं काफी कमजोर काफी वीकनेस हो रही है दादी को तो दादी के लिए कुछ ऐसी दवाईयां लेके आऊँगा आज ताकत की ताकत की दवाई दूँगा उन्हें आज तो फ्रेंट्स हम थोड़ी ही देर में पहुँच जाएंगे देखिए कितना अच्छा मौसम इसम हो गया है बारिश का मौसम हो रहा वैसे लेकिन यहाँ पे देखिए कहीं कहीं पर पेड़ दिखाई देते हैं तो कितनी हर्याली है इन पेड़ों के बीच यह देखिए लोग निकल गए है टहलने के लिए और मैं जा रहा हूँ दादी को लेके हॉस्पिटल इस वक्त यह देखिए अभी यहाँ पे एक अंकल जी और बैठ चुके हैं हम लोगों के साथ तो कुल मिलाके तीन सवारी है हमारे ओटो में और हम थोड़ी ही देर में पहुँच जाएंगे हॉस्पिटल यह देखिए सड़क कितनी अच्छी लग रही है इसमें एकदम सारी दूल मिटी सब नीचे बैठ गई है क्योंकि बारिज होई थी और यहाँ पे कुछ बंदर उचल कूट कर रहे है हॉस्पिटल के पास दादी अंदर बैठी हुई है और मैं बाहर से यहाँ पे यहाँ पे बंदर की वीडियो बना रहा हूँ यह देखिए आपस में खेल रहे हैं सारे के सारे बंदर इतना बड़ा पेड़ है यहाँ पे कहीं कहीं पेड़ है वहाँ पे बंदर दिखाई देते हैं यह देखिए यहाँ पे आपको दिखाता हूँ मैं एक छोटा बंदर यहाँ पे मैंने देखा था कितना अच्छा मोशम हो रहा है इस समय ये देखिए ये खूदा और अभी ये कहा को जाता है देखता हूँ इसे तो ये उतर चुका है और इसका बच्चा भी उतर चुका है ये देखिए ये जा रहे हैं आगे की तरफ आगे वाले पेड़ में जाएंगे सायद ये देखिए ये देखिए फ्रेंड्स ये जा चुका आगे और इसका बच्चा भी दोड़कर इसके पीछे जा चुका है तो फ्रेंड्स दादी को दिखा लिया है मैंने और अब मैं आ गया हूं रोट पर यह देखिए मैंने ले लिया है एक अटो और दादी अभी थोड़ा खुश है क्योंकि डाक्टर ने उन्हें देख लिया है दिखा शुगर भी ठीक था तो दादी को हुई है घब्राअट की समझया तो हम दवाई ले आए हैं किती त॥ की लेंती फ oppression डि phase 2 राएबे जिस है और्शान्निट पेंसaczy रखेस्ट की ऐखेस्ट रखेस्ट लेंसा फि centuries वाल फिस ब contributed तो फ्रेंड्स हम आ गए हैं और पहुंच चुके हैं घर ये देखिए दादी यहाँ पे बैठी हुई है काफी सुंसान क्योंकि दादी की तबियत थोड़ा खराब है इसलिए उन्हें अच्छा नहीं लग रहा है आद कुछ भी इस फ्रेंड्स यह है पांगर जो पहाड में ही होता है और यहिए देखिए मम्मी उबाल रही है पांगर को क्योंकि मम्मी को उसका एडिया है मुझे तो नहीं है और भावना को भी नहीं है दादी ने बताया कि उसे कैसे उबाल थे, तो मम्मी उसे उबाल रही है, देखिए, कुकर में रख दिया है, मम्मी ने थोड़ी देर में उबल जाएगा, तो फ्रेंड्स ये था पहाड का पांगर, तो फ्रेंड्स मैं आ गया हूँ, दादी को डॉक्टर को दिखा के और दवाई ले आया हूँ, थोड़ी बहुत उनके लिए, तो कल परशू तक दादी ठीक हो जाएगी, और ये तिल्या भी काफी रो रहा है, तो आज का व्लोग उताई यहीं पर समात, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए, और लाइक केजिए, चादा से चादा, तो फ्रेंड्स मिलते हैं आप से अपने नए व्लोग में, तब तक के लिए, बाई फ्रेंड्स